बच्चों कैसे हैं आप सभी बीकॉम वाले सभी स्टुएंट चाहे आप सेकंड यर में चाहे फाइनल यर में आपके एक्जाम से हैं तो कम टाइम में कैसे अच्छी से त्यारी करके मार्क्स ला सकते हैं मैं आपको कुछ टिप्स देने वाला हूं कुछ फोर्मूला बताने व सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा सेकंड यर वाले बच्चे दियां दिए जिनके सबज़ेक्टिव पेपर होने हैं उसमें क्या होता है ओप्षन इस बार आपको खूब मिलने वाला है लास्टे वाला पैटन नहीं रहेगा इस बार आपको आदे कोश्चन आएगे बहुत जंगा पर पूरे भी आ सकते हैं लेकिन option आपको खूब मिलेगा हो सकता है 2 में से 1, 2 में से 1 या 2 में से 1 करने का option वे जैसे कि हमें m.com में मिला करता था m.com में ऐसी होता है 10 question में से 5 करने होते हैं 2 में से 2 में से 1 करके लेकिन दूसरा इस बार एक और chance है कि आपके जो short questions हैं वो ज़्यादा हो सकते हैं long questions कम हो सकते हैं क्योंकि 1.5 गंटे के duration में long questions ज़्यादा नहीं दे सकते हैं उसका भी एक reason है तो मैं आप सबको कहूँगा सबसे पहला tip तो आप सबको यह है कि short questions पर ज़्यादा पकड़ करें अपनी जी हाँ नमबर दो आप जो तयारी कर रहे हो वो particular किसी book से कर रहे हो तो अब नहीं हो पाएगी क्योंकि book से कवो मतलब है पूरे साल पढ़ते तो बात होती आप एक काम करिए दो question bank कम से कम लेके चलो जैसे CCS वाले बच्चे उनको मैं कमगा काका का यानि कि आपका चितरा का एक आता है वो ले सकते हैं एक आईशी का आता है वो ले सकते हैं दो कंपनियों के question bank कहलो refresher कहलो उसे आप लें उनसे आप तयारी करें अब बच्चा कहेगा सर मैं तो एक ही पढ़ लेता हूँ अगर आप किसी एक question bank से पढ़ रहे हो तो कभी भी अच्छे marks नहीं आएंगे क्योंकि question bank में पहले 40% data होता है किसी book का और उसके बाद आप क्या पढ़ोगे क्या महा लिखोगे आपके marks बहुत कम आएंगे तो पहली बात है कम से कम दो question bank ले पहले एक को पढ़ ले दूसरे से revision कर ले या दोनों के short questions cover कर ले ध्यान रखिएगा हाँ जिसका आप long question कर रहे हो उसका short question ना करो क्योंकि short time में यही तरीका है जिस topic का short questions कर रहे हो उसके long question मत करो क्योंकि long से short या short से long बनाए जा सकते हैं concepts को के लिए करके चलो topic को के लिए कर मत चलो साथ में मैं आपको उताना चाहता हूँ important questions की सिरी लेकर आ रहा हूँ 6 subjects के important question दे चुका हूँ जो और subjects के important चीए आप मुझे comment करके बताओ मैं वोई provide गरा दूँगा फटा फट से क्योंकि आपको maximum marks लाने हैं कम से कम टाइम में तभी आपकी week home की marking हो पाएगी last year भी आप promote होगे थे जिस currency दबार problem ना हो आपको यह थी secondary वाले बच्चों के लिए बात अब बात करते हैं यहाँ पर कि secondary वाले बच्चों को क्या सारी पढ़ना है या कुछ chapter पढ़े आप ऐसा भी कर सकते हैं जैसे आपके 10th chapter है से लिवस में आप स्टार्टिंग के 6 या 7 chapters पढ़ें उन्हें में सी बहुत कुछ आ जाए क्योंकि university के जो exam होते हैं हर chapter से average marking होती है एसा नहीं कि शुरू के chapter से आएगा एसा नहीं कि last से आएगा सब से आता है ठीक है एक चीज़ ओर में बताना चाहूँगा universities के exam paper में repeated question बहुत होते हैं तो जो last year के question paper कहीं से मिल जाएं आपको two year, three year के उन्हें भी कर लो फिर्क उनमें से बहुत question repeat होते रहते हैं आप खुद देखोगे इस बात को google पे मिल सकते हैं ठीक है google पे मिल जाएंगे किसी पुराने student से ले लो यही time है marks gaining का यह second year relatives final year की बात करते हैं जिनके objective question आना है जिनके objective आएंगे गंटे में पहले आते थे सो question तीन गंटे में अब वो सकता है पचास question आये डिड़ गंटे में अब वो 50 questions आपको कैसे correct करने objective तो उसके लिए दो तरीके हैं एक तो यह है कि भाया कुछ नहीं आता jam आता दी कर दो लेकिन optional subject में fail हो लेकि chance उतने ही जादा है तो बिल्कुल भी care lesson नहीं रखनी अगर आप marks लाना चाहते हो तो तरीका मैं आपको बताता हूँ concept के लिए करके चलो question को रटो मत book ले लो आप और हर एक book की reading करते चलो जितने भी subjective जितने भी आपके theoretical subjects हैं उन सब की book ले लो market से पुरानी और उन्हें reading करो क्योंकि बीच में से question बनाए जाते हैं जैसे sun हो गया या कोई writer का name हो गया या कोई act हो गया या कोई भी चीज़ एक्ट हो गयरा हो गया ये सबी जाधार आते हैं types होगे merit, demerits होगे, advantage होगे इन्हें पढ़िये दिमाग में बिठाइए, रटिये मत क्योंकि question optional कहां से आजाए कुछ नहीं पता concepts को दिमाग में बिठा के चलो और चाहते नुमेरिकल की बात है ऐसे नुमेरिकल जिनका short answer आता है वो ज़्यादा आते हैं कभी-कभी तो बड़े-बड़े numerical जाए, share का question आ गया उसमें केवली यह निकालना है कि forfeited amount कितनी आएगी या capital reserve की amount कितनी आएगी ऐसे question आ जाते हैं partnership में बहुत कम chance ही रहते हैं shares में ज्यादा रहते हैं और financial management आपके पास है जो भी आए आपके बस उसमें numerical पर कम ध्यान दो theoretical पर जदा दो क्योंकि time कम है numerical पर एक काम कर लो जो question bank में numerical हैं वो ही कर लो question bank के numerical है repeat होते रहते हैं उससे question bank के numerical से आपका काम हो जाएगा तो यह ते में तरह से tips और वीडियो के लिए चैनल को subscribe करें बैल आइकून प्रेस करना regular आपको tip देता रहता हूँ कोई भी query हो आपको regular आप पूछ सकते हैं thank you very much